एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने channel K2 fantasy sports में। Byju's Pondicherry men's T twenty TUS versus LIO, date 18 जुलाई 2022, टाइम सुबह के साढ़े नौ बजे। मैच वेन्यू की बात करें तो cricket association Puducherry Siechem ground में खेला जाएगा। पिच रिपोर्ट की बात करें तो cricket association Puducherry Siechem ground की पिच बल्लेबाजों के लिए आदर्श है। पहले आठ पांडिचेरी पुरुष टी ट्वेंटी मैचों के बाद साइट पर पहली पारी का औसत स्कोर एक सौ बावन रन है, जहां स्पिनरों को कुछ टर्न मिला है, वहीं नई गेंद से पेसरों को भी मूवमेंट मिला है। वेदर रिपोर्ट की बात करें तो मैच के दिन अधिकांशतः बादल छाए रहने का अनुमान है, जिसमें 70% आर्द्रता और 14 किलोमीटर प्रति घंटा हवा की गति होगी। खेल के दौरान वर्षा की 20% संभावना है। फाइनल टीम के अपडेट आपको टेलीग्राम की चैनल पर मिलेगा। टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन करें, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया है। Tuskers 11 cricket team injury की बात करें तो अभी तक कोई चोट अपडेट नहीं है। Lions 11 cricket team injury की बात करें तो इसका भी अभी तक कोई चोट अपडेट नहीं है। और विनर प्रेडिक्शन की बात करें तो लायंस हाल के मैचों में अच्छी फॉर्म में दिख रहे हैं, वे मैच जीतने के लिए प्रबल दावेदार है। TUS versus LIO head to head की बात करें तो टी यू एस जीरो मैच जीते हैं, जबकि एल आई ओ ये भी जीरो मैच जीते हैं। टस्कर्स 11 यानी टी यू एस टीम की बात करें तो आर अन्ना यार विकेट कीपर है, साथ ही टीम का कैप्टन भी है, जो 11 बॉल पर 21 रन की पारी खेलें, एक बॉल पर जीरो रन की पारी खेलें, 19 बॉल पर 20 रन की पारी खेलें और 27 बॉल पर 26 रन की पारी खेलें और आखिरी में 14 बॉल पर 32 रन की पारी खेलें। आर रामामूर्ति की बात करें तो 16 बॉल पर 20 रन की पारी खेलें, 22 बॉल पर 23 रन की पारी खेलें और 12 बॉल पर 12 रन की पारी खेलें और आखिरी में बैटिंग का चांस नहीं आए थे। ए कमलेश्वरन की बात करें तो 14 बॉल पर 10 रन की पारी खेलें, 29 बॉल पर 24 रन की पारी खेलें, 18 बॉल पर 12 रन की पारी खेलें और 33 बॉल पर 70 रन की पारी खेलें और आखिरी में 2 बॉल पर 1 रन की पारी खेलें। ये अपने टीम के लिए बॉलिंग किए थे, जिसमें लगातार दो मैचों में यह बॉलिंग नहीं डालें। उसके बाद 16 रन देकर विकेट लेस रहे और 23 रन देकर एक विकेट निकाले और आखिरी में 24 रन देकर एक विकेट निकाले। ए ए करगेव की बात करें तो 11 बॉल पर 8 रन की पारी खेलें, 30 बॉल पर तिरसठ रन की पारी खेलें, 5 बॉल पर 4 रन की पारी खेलें और 16 बॉल पर 28 रन की पारी खेलें और आखिरी में 17 बॉल पर 22 रन की पारी खेलें। सतीश जंजीर बी की बात करें तो दस बॉल पर नौ रन की पारी खेले, सत्ताईस बॉल पर चौवन रन की पारी खेले, दस बॉल पर सोलह रन की पारी खेले और चौदह बॉल पर बाईस रन की पारी खेले और आखिरी में एक बॉल पर जीरो रन की पारी खेले। ये अपने टीम के लिए बॉलिंग किए थे जिसमें चौबीस रन देकर विकेट लेस रहे थे, फिर अट्ठाईस रन देकर एक विकेट निकाले, फिर तेरह रन देकर एक विकेट निकाले और बारह रन देकर एक विकेट निकाले और आखिरी में चौदह रन देकर विकेट लेस रहे थे। और राजा राम की बात करें तो चार बॉल पर एक रन बनाए, फिर बैटिंग का चांस नहीं आए थे, फिर सात बॉल पर नौ रन बनाए, फिर नौ बॉल पे बीस रन बनाए और आखिरी में जीरो बॉल पर जीरो रन की पारी खेले थे अपने टीम के लिए। जो यह अपने टीम में के लिए बॉलिंग किए थे जो छब्बीस रन देकर एक विकेट निकाले और फिर तेरह रन देकर विकेट लेस रहे थे, फिर पंद्रह रन देकर विकेट लेस रहे और दस रन देकर विकेट लेस रहे थे और आखिरी में भी ग्यारह रन देकर विकेट लेस रहे थे। एन थेनावन की बात करें तो दो बॉल पे जीरो रन की पारी खेले, तीन बॉल पर चार रन की पारी खेले, फिर तीन बॉल पर दो रन की पारी खेले, फिर बैटिंग का चांस नहीं आए थे और आखिरी में सात बॉल पर चार रन की पारी खेले थे। यह अपने टीम के लिए लगातार चार मैचों में बॉलिंग नहीं किए थे, फिर आखिरी मैच में आठ रन देकर विकेट लेस रहे थे। विघ्नेश के की बात करें तो नौ बॉल पर चार रन की पारी खेले, फिर नौ बॉल पर दस रन की पारी खेले, फिर ग्यारह बॉल पर ग्यारह रन की पारी खेले, उसके बाद लगातार दो मैच में इसका बैटिंग का ही चांस नहीं आए थे। इकतीस रन देकर या विकेट लेस रहे थे, फिर अट्ठाईस रन देकर चार विकेट निकाले, फिर सत्रह रन देकर एक विकेट निकाले, फिर ग्यारह रन देकर विकेट लेस रहे थे और आखिरी में छब्बीस रन देकर तीन विकेट निकाले। सौरभ यादव फर्स्ट की बात करें तो सत्रह बॉल पे छः रन बनाए, फिर बैटिंग का चांस नहीं आए थे, फिर दस बॉल पे सात रन बनाए, फिर बैटिंग का चांस नहीं आए थे और आखिरी में एक बॉल पर जीरो रन की पारी खेले थे। तैंतीस रन देकर विकेट लेस रहे थे और फिर तेईस रन देकर दो विकेट निकाले, फिर अठारह रन देकर एक विकेट निकाले और तीस रन देकर दो विकेट निकाले और आखिरी में सोलह रन देकर एक विकेट निकाले। मथन अम की बात करें तो तेईस रन देकर एक विकेट निकाले, तैंतालीस रन देकर एक विकेट निकाले, बाईस रन देकर एक विकेट निकाले और पंद्रह रन देकर दो विकेट निकाले और आखिरी में बाईस रन देकर तीन विकेट निकाले। अस संथा मूर्ति की बात करें तो पैंतीस रन देकर दो विकेट निकाले, तेईस रन देकर एक विकेट निकाले, फिर छब्बीस रन देकर विकेट लेस रहते हैं और सत्ताईस रन देकर दो विकेट निकाले और आखिरी में पंद्रह रन देकर एक विकेट निकाले। लायंस अलेवन यानी एल आई और टीम की बात करें तो आर प्रवीण जो विकेट कीपर है, ग्यारह बॉल पर सोलह रन की पारी खेलें, फिर दस बॉल पर तेरह रन की पारी खेलें, नौ बॉल पर ग्यारह रन की पारी खेलें, उसके बाद लगातार दो मैच में बैटिंग का ही चांस न आए थे। पी आकाश की बात करें तो यह टीम का कैप्टन है जो चार बॉल पर पाँच रन की पारी खेलें, फिर सैंतालीस बॉल पर बहत्तर रन की पारी खेले थे, फिर अठारह बॉल पर उन्नीस रन की पारी खेलें।
फिर दो बॉल पर जीरो रन की पारी खेले थे और आखिरी में उन्नीस बॉल पर सत्ताईस रन की पारी खेले थे। जे एस आर की बात करें तो चौवालीस बॉल पर चालीस रन की पारी खेले और पंद्रह बॉल पर चौदह रन की पारी खेले थे। एस परमेश्वरन की बात करें तो छः बॉल पे चार रन की पारी खेले थे, उन्नीस बॉल पर इकतीस रन की पारी खेले थे, इक्कीस बॉल पर अड़तीस रन की पारी खेले और आठ बॉल पर तेरह रन की पारी खेले थे और आखिरी में पाँच बॉल पर आठ रन की पारी खेले थे। या इक्कीस रन देकर एक विकेट निकाले, फिर इक्कीस रन देकर विकेट लेस रहे थे, फिर सत्रह रन देकर विकेट लेस रहे, फिर सत्ताईस रन देकर विकेट लेस रहे थे और आखिरी में पच्चीस रन देकर दो विकेट निकाले। कृष्णा पांडे की बात करें तो चौदह चौदह बॉल पे तैंतालीस रन की पारी खेले, फिर तीन बॉल पर एक रन की पारी खेले, फिर तीन बॉल पर एक रन की पारी खेले थे। या बारह रन देकर दो विकेट निकाले, फिर इकतीस रन देकर विकेट लेस रहे थे और आखिरी में बॉलिंग का ही चांस नहीं आए थे। नीतीश प्रणव भी की बात करें तो पंद्रह बॉल पर पंद्रह रन की पारी खेले थे, फिर एक बॉल पर एक रन की पारी खेले, फिर पंद्रह बॉल पर नौ रन की पारी खेले, फिर बैटिंग का चांस नहीं आए थे और आखिरी में आठ बॉल पर एक रन की पारी खेले। साई हरिराम के की बात करें तो बारह बॉल पर सोलह रन की पारी खेले, फिर पाँच बॉल पर दो रन की पारी खेले थे। यह अपने टीम के लिए लगातार दो मैच में बॉलिंग ही नहीं किए। कश्यप प्रवी की बात करें तो छब्बीस बॉल रन देकर एक विकेट निकाले, फिर सत्ताईस रन देकर एक विकेट निकाले, फिर बारह रन देकर विकेट लेस रहे थे, फिर पच्चीस रन देकर दो विकेट निकाले और आखिरी में सोलह रन देकर विकेट लेस रहे थे। अस रोशन की बात करें तो पंद्रह रन देकर विकेट लेस रहे थे, फिर बाईस रन देकर विकेट लेस रहे थे, फिर पंद्रह रन देकर विकेट लेस रहे थे, फिर पैंतीस रन देकर विकेट लेस रहे और आखिरी में उनतालीस रन देकर एक विकेट निकाले। ए बद्रीनाथ की बात करें तो चौंतीस रन देकर दो विकेट निकाले, चालीस रन देकर एक विकेट निकाले, फिर छत्तीस रन देकर विकेट लेस रहे थे और पच्चीस रन देकर एक विकेट निकाले और आखिरी में सोलह रन देकर दो विकेट निकाले थे। शिशिर एच आर की बात करें तो उनतीस रन देकर चार विकेट निकाले, पंद्रह रन देकर दो विकेट निकाले, ग्यारह रन देकर विकेट लेस रहे थे और सात रन देकर विकेट लेस रहे और आखिरी में भी ग्यारह रन देकर विकेट लेस रहे थे। फाइनल टीम की अपडेट आपको टेलीग्राम की चैनल पर मिलेगा। Toss and playing eleven batting order के लिए टेलीग्राम चैनल जरूर ज्वाइन कर, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया है। प्लेयर की बात करें तो विकेट कीपर से ए अन्नायर को रखें और बैट्समैन से ए आनंद करगेब को रखे हैं, पी आकाश को रखे हैं, जे श्रीराम आर को रखे हैं और ऑलराउंडर से ए कमलेश्वरन को रखे हैं, एस परमेश्वरन को रखे हैं, एस जंजीर बी को रखे हैं और विघ्नेश के को रखे हैं। बॉलिंग से मत्थन अम को रखे हैं, एस संथामूर्ति को रखे हैं और ए बद्रीनाथ को रखे हैं। कैप्टन की बात करें तो कैप्टन एस जंजीर भी है और वाइस कैप्टन ए कमलेश्वरन है। टीम प्रीव्यू की बात करें तो कैप्टन एस जंजीर भी है और वाइस कैप्टन ए कमलेश्वरन है। ये फाइनल टीम नहीं है दोस्तों, फाइनल टीम आफ्टर टॉस के बाद दिया जाएगा टेलीग्राम चैनल पर। अगर आप टेलीग्राम चैनल नहीं ज्वाइन किए हैं तो ज़रूर ज्वाइन करें, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया है।